कहानी की शुरुआत चेन्नई से होती है, जहां पर हम Maharaja नाम की एक व्यक्ति को देख पाते हैं जो कि रम की सलून के अंदर काम कर रहा होता है। Maharaja एक छोटे शहर का मिडिल क्लास व्यक्ति है, जिसके परिवार में उसकी बच्ची ज्योति है, जिसे वह जान से भी ज्यादा प्यार करता है। अब इसी के साथ कहानी 2009 के एक फ्लैशबैक में जाती है, जिसके अंदर Maharaja अपनी बेटी के लिए टॉयज खरीद रहा था। उसकी पत्नी और बेटी उस टॉय शॉप के सामने वाले घर में ही बैठे हुए थे, जहां से वह अपनी पत्नी से उसकी पसंद का टॉय दूर से ही पूछकर उसे खरीद ही रहा था कि इतने में ही एक लरी रोड से डिसबैलेंस होकर उस घर के अंदर घुस जाती है। खैर, अब सीन 2023 में आता है, जहां पर Maharaja अपनी बेटी के साथ एक अच्छी जिंदगी बिता रहा था। उसकी पत्नी असल में उस लरी वाले हादसे के अंदर खत्म हो गई थी, इसीलिए अब परिवार के अंदर बस Maharaja और उसकी बेटी ज्योति ही बचे हुए थे। अब Maharaja के घर के अंदर एक लक्ष्मी नाम का डस्टबिन भी होता है, जिसे वो लोग बिल्कुल बकुल एक इंसान के जैसा रखते हैं, यहाँ तक कि उसे मंदिर में रखकर उसकी पूजा करी जाती है। अब यह बात काफी ज्यादा अजीब होती है, क्योंकि जिस चीज के अंदर कचरा फेंका जाता है उसकी पूजा करना बहुत ही अजीब बात थी। खैर, Maharaja की बेटी ज्योति टेंथ स्टैंडर्ड में होती है, मगर जिस क्लास में बच्चों का ध्यान पढ़ाई पर होना चाहिए, उस वक्त ज्योति का मन स्पोर्ट्स में लगा हुआ था। उसी वजह से सभी टीचर्स उसकी कंप्लेंट किया करते और स्कूल के अंदर उसे काफी ज्यादा पनिशमेंट भी मिला करती थी। मगर उन सभी के बीच उसकी एक स्पोर्ट्स टीचर होती है, जिनका नाम आसिफा होता है, जो कि हमें हमेशा ज्योति को सपोर्ट किया करती थी। अब एक दिन होता यह है कि ज्योति की बहुत ही ज्यादा कंप्लेंट होने पर स्कूल के प्रिंसिपल ने ज्योति और Maharaja को अपने चैम्बर में बुलाया था, जिसके चलते प्रिंसिपल ज्योति को डांटने लगते हैं, लेकिन आसिफा ज्योति को बचाने के लिए एक और बच्चे को प्रिंसिपल के सामने पेश कर देती है, जिसके चलते प्रिंसिपल ने सबके सामने उसे थप्पड़ मारा और फिर वह ज्योति को वापस से डांटने लगे। अब Maharaja ने ज्योति को बहुत ही ज्यादा प्यार से पाला पोसा था, इसलिए वो यह सब और सहन नहीं कर पाता। उसने प्रिंसिपल को ज्योति से माफी मांगने के लिए मजबूर कर दिया था। अब प्रिंसिपल को यह लगने लगता है कि Maharaja बिना माफी सुने जाएगा, नहीं तो उसे मजबूर होकर ज्योति से माफी मांगनी पड़ती है। अब Maharaja का अधिकतर समय ज्योति के साथ ही गुजरता था। अब एक दिन ज्योति ने Maharaja को यह बताया कि उसे स्पोर्ट्स कंपटीशन के लिए स्कूल की तरफ से बाहर जाना पड़ेगा। खैर, अगली सुबह वो बस से बाकी बच्चों के साथ चली भी जाती है। ज्योति के जाने से Maharaja एकदम अकेला हो जाता है। ज्योति के न होने से उसका घर बिखर गया था और वो पागलों जैसा होने लगता है। एक दिन जब Maharaja सो रहा था तो उसके घर पर एक सांप आता है। वो Maharaja के ऊपर से, से भी निकल जाता है, लेकिन Maharaja इतना खोया हुआ था कि उसे कुछ भी पता नहीं चलता। अब अगले सीन में हम देखते हैं एक अमीर व्यक्ति को, जिसने अपनी कार गैराज के अंदर ठीक करवाने के लिए दी हुई थी। तभी उसको याद आया कि उसकी कार के अंदर उसका एक चश्मा रह गया है। वो गैराज के अंदर पूछताछ करने आता है, लेकिन वहां पर किसी को भी उस चश्मे के बारे में नहीं पता था और यह सुनकर वह गुस्सा होकर उन सभी को पीटने लगता है। खैर, तभी वहां पर धना नाम का एक व्यक्ति आता है, जिसने उस आदमी की कार उसके घर पर डिलीवर करी थी। तभी गैराज का मालिक जो होता है वह धन्ना से उस चश्मे के बारे में पूछता है, लेकिन इससे पहले कि धना कुछ भी बोल पाता, वो अमीर व्यक्ति उसे पीटने लगता है और उसे शाम तक चश्मा वापस दे जाने के लिए बोलता है।
आगे हमको दिखाया जाता है कि वह अमीर व्यक्ति शाम को अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था कि तभी वहां पर धन आ जाता है और उसके हाथ में उसी आदमी का चश्मा था जिसे वो वहीं पर तोड़ देता है। यह सब देखकर वह अमीर आदमी फिर से धना को पीटने लगता है, मगर इस बार धना के मन में उसकी तरफ काफी ग्रजेस आ गए थे और वो और उसके सभी दोस्तों को बहुत पीटने लगता है और वहां से चला जाता है। यानी कि यहाँ पर धना कोई आम व्यक्ति नहीं लग रहा था। I mean garage के अंदर काम करने वाले व्यक्ति के अंदर इतनी हिम्मत नहीं हो सकती कि वो किसी अमीर व्यक्ति पर ऐसे ही हाथ छोड़ दे। खैर, अब सीन शिफ्ट होता है जहां पर हमें Maharaja को दिखाया जाता है जो कि पुलिस स्टेशन आया हुआ था। हमको पता चलता है कि Maharaja को काफी चोट लगी हुई थी, जैसे उसे किसी ने पीटा हो। तभी वहां का इंस्पेक्टर नल्ला शिवम उससे वहां पर आने का रीजन पूछता है, जिस पर Maharaja यह कहता है कि उसकी लक्ष्मी चोरी हो गई है, जिस पर वह पुलिस वाला रिपोर्ट बनाता है और उससे पूछता है कि लक्ष्मी उसकी थी कौन, जिस पर Maharaja बताता है कि वो असल में उसका डस्टबिन है। यह सुनकर नल्ला शिवम का तो दिमाग हिल जाता है। वो उसका मजाक बनाने लगता है और उसे वहां से जाने के लिए कहता है, मगर Maharaja सीरियस था और वो यह बोलता है कि जब तक उसे लक्ष्मी नहीं मिल जाती वो वहां से कहीं नहीं जाएगा। अब इंस्पेक्टर को इस बात पर गुस्सा आ गया था और वह Maharaja को पीटने लगता है और उसे जबरदस्ती बाहर निकालने की कोशिश करता है, मगर Maharaja वहां से टस से मस नहीं होता। और इसी बीच होता यह है कि स्टेशन के अंदर तोड़फोड़ भी हो जाती है। अब आगे हम वर्धराजन नाम के एक पुलिस वाले को देख पाते हैं जो कि एक केस को सॉल्व कर रहा था। असल में एक चोर जो कि खुद पुलिस वालों से मिला हुआ होता है, वह एक आरडी ऑफिसर के घर पर चोरी करता है, जिसे वर्धराजन खुद ही पकड़ कर लाता है, मगर असली की जगह नकली गहने उस आरडी ऑफिसर को दे देता है और खुद असली गहने रख लेता है। वो पुलिस स्टेशन जहां पर Maharaja आया हुआ था वो वर्धराजन के ही अंडर में था। जब वर्धराजन वहां की हालत देखता है तो वह Maharaja से उसकी कंप्लेंट के बारे में पूछता है, जिस पर Maharaja बताता है कि जब वह काम से वापस घर आया था तब तीन चोर पहले से उसके घर पर थे जिन्होंने उस पर हमला किया और लक्ष्मी को ले गए। अब वर्धराजन भी Maharaja से पूछता है कि लक्ष्मी है कौन, जिस पर वो बताता है कि वो उसका डस्टबिन है जो कि उसके लिए बहुत ही ज्यादा कीमती है। अब वर्धराजन उसे नया डस्टबिन खरीदने के पैसे भी देता है, लेकिन Maharaja को वही सेम डस्टबिन चाहिए था। अब वर्धराजन गुस्सा होकर उसे स्टेशन से बाहर फेंक देता है, पर Maharaja फिर भी नहीं जाता। तभी वर्धराजन को यह लगता है कि जो आदमी उस डस्टबिन के लिए इतना कुछ कर सकता है उसके अंदर जरूर कोई खास बात होगी, और इसी के चलते वह Maharaja के केस को फाइल कर लेता है। अब वर्धराजन अपनी टीम के साथ Maharaja के घर जाता है और इंक्वायरी करने लगता लगता है, जिसके बाद हम सेल्वम नाम के एक चोर से मिलते हैं जो कि अपने साथियों के साथ मिलकर चोरियां किया करता था। वो लोग उन्हीं घरों में चोरी किया करते जहां पर कोई मर्द ना हो, और चोरी करने के बाद वह हमेशा औरतों के साथ में सेक्सुअल असल्ट करते थे।
खैर, आगे हम देखते हैं कि सेल्वम एक शादीशुदा व्यक्ति होता है जिसके परिवार में एक बीवी और एक छोटी बच्ची थी। और यह जो सीन है ना, वो 2009 का है, यानी कि जहां पर हमें सेल्वम के बारे में बताया जा रहा है। और यह सेम वही टाइम होता है जिस वक्त Maharaja की बीवी भी खत्म हो गई थी। अब सेल्वम की बच्ची का नाम मुंह होता है, जिसकी पीठ पर चोट का घाव भी था जो कि काफी गहरा था। अब सेल्वम दिन में वायरिंग का काम करता और रात में चोरी का, और इस बारे में किसी को कोई भी आइडिया नहीं था। उसके घर वाले इसके बारे में नहीं जानते थे। खैर, अब मूवी प्रेजेंट टाइम में आती है जहां पर हम सेल्वम के घर के अंदर लक्ष्मी को देख पाते हैं, जिससे हमको पता चलता है कि उस रात Maharaja के घर पर सेल्वम भी था। दूसरी तरफ सभी पुलिस वाले लक्ष्मी को ढूंढ रहे होते हैं, मगर अभी तक उसकी कोई भी खोज खबर नहीं थी। Maharaja पुलिस स्टेशन में काम करने लगता है क्योंकि उसने वरदराजन को लक्ष्मी को ढूंढने के लिए पांच लाख लाख की घूस देने का वादा किया था, जिसमें से उसने उसे खाली दो हजार अभी दे दिए थे। अब अगले सीन में हम नोटिस करते हैं कि Maharaja वरदराजन से मिलने के लिए बैठा हुआ था कि तभी धना की कंपनी का एक कार मैकेनिक वहां पर आता है। Maharaja के पूछने पर वह बताता है कि उसकी कंपनी में काम करने वाला धना काफी दिनों से गायब है और वो Maharaja को उसकी फोटो भी दिखाता है। फोटो देखते ही हम फ्लैशबैक में जाते हैं, जहां पर हम नोटिस करते हैं उसी अमीर आदमी को जिसे धना ने मारा था। अब Maharaja जब अपने घर में उन चोरों से लड़ रहा होता है, तभी एक चोर के पास से उसे एक कार की अर्ची मिली थी, जिसके मालिक का पता लगाते हुए Maharaja उस अमीर आदमी के पास गया। और हम देखते हैं कि धना के वहां से आने के कुछ ही समय पहले Maharaja वहां पर आया था और जब वह धना को वहां पर मारपीट करता देखता है तो Maharaja को उस पर शक होता है और वह धना का पीछा करने लगता है। यह देखकर धना अपने कुछ साथियों को बुला लेता है और वह सभी मिलकर Maharaja को मारने लगते हैं। बातों ही बातों में धना Maharaja को पहचान लेता है और उसे बताता है कि वो उसके घर में भी चोरी कर चुका है। यह सुनते ही Maharaja उन सभी को बहुत ही बुरी तरह मारता है और धना की बैक पर कुछ देखने लगता है, जिसके बाद धना उसे बताता है कि उस दिन उनके साथ एक पुलिस वाला भी था जो कि उस चोरी में शामिल था, इसलिए Maharaja कुछ नहीं कर पाएगा, जिस पर Maharaja गुस्से में आकर उसका गला ही काट देता है। और क्योंकि धना ने यह बोला था कि उस चोरी में एक पुलिस वाला भी शामिल था, इसलिए Maharaja पुलिस स्टेशन आया हुआ था। उसका असली मकसद तो उस पुलिस वाले को ढूंढना था जो कि उस रात उसके घर पर था। एनीवेज, अब हम देखते हैं कि सब तरफ ढूंढ लेने के बावजूद भी जब पुलिस को लक्ष्मी नहीं मिलती तो वह एक नकली लक्ष्मी बनवाने के लिए जाते हैं। अब तभी सीन 2009 की तरफ आता है, जहां पर हम सेल्वम को देखते हैं जो कि अपने साथी सबरी के साथ में चोरियां किया करता था। खैर, अब उसकी बेटी का आज बर्थडे होता है, इसलिए वह अच्छा दिखने के लिए Maharaja के ही सलून के अंदर जाता है, जहां पर वह अपनी बीवी को बताता है कि उनकी बेटी को वह सोने की चेन गिफ्ट करेगा। लेकिन होता यह है कि शेविंग कराते समय ट्रिमर की बैटरी खत्म हो जाती है, तो Maharaja बैटरी को लेने के लिए बगल वाली दुकान पर जाता है। लेकिन इतने में ही सेल्वम का दोस्त सबरी उसे कॉल करके बताता है कि यहाँ पर उनकी चोरियों के बारे में अखबार में छप तप चुका है और वो एक्सपोज हो चुके हैं।
सेल्वम उससे बात करके फोन रख देता है कि तभी वो नोटिस करता है कि उसके पीछे Maharaja खड़ा हुआ था। अब सेल्वम को यह लगने लगता है कि Maharaja ने उसकी सारी बातें सुन ली हैं, लेकिन Maharaja कोई रिएक्शन नहीं देता क्योंकि उसने ऐसा कुछ सुना ही नहीं था। जिसके बाद सेल्वम जल्दी जल्दी अपने घर चला जाता है। इधर Maharaja नोटिस करता है कि सेल्वम की जो सोने की चैन थी वो वहीं पर रह गई थी, जिसको देने के लिए Maharaja उसके घर जाता है। लेकिन ऑब्वियस सी बात है कि पुलिस वालों को सारी चीज पता चल गई थी कि सेल्वम चोरी करता है। अखबार के अंदर चोरी की भी खबर आ गई थी, तो सबरी को तो शूट करके खत्म कर दिया जाता है और सेल्वम को अरेस्ट कर लिया जाता है। अब सेल्वम को यह लगता है कि शायद से Maharaja ने ही उसकी बातें सुनी थी और वही पुलिस को लेकर वहां पर आया, और इसलिए वो मन ही मन में Maharaja से बदला लेने का ठान लेता है।